नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल NJP haryana पर। मैं हूं आपके साथ कोमल राव। प्यार करना है तो ज़रा संभल कर। हम जो आपको बताने जा रहे हैं वह प्यार में धोखे की एक दर्द भरी कहानी है। हालांकि लगभग चार वर्ष पूर्व अपनी GIRLFRIEND को गोलियों से छलनी करने वाले हत्यारे को आज बारह मई को रेवाड़ी के अतिरिक्त जिला एवं सत्र न्यायाधीश सरताज बासवाना की अदालत ने उम्र कैद की सज़ा सुना दी है। मगर सजा के बावजूद यह कहानी सबक भी दे रही है। अपनी प्रेमिका को दिल्ली से dharuhera लाकर गोली मारने वाला युवक नई दिल्ली स्थित विश्वास पार्क का रहने वाला hemantlamba है। अदालत के आदेश पर अब हेमंत उम्र भर की सजा भुगतेगा। उसे एक लाख रुपए का जुर्माना भी भरना होगा। उसने जिस अंदाज में अपनी प्रेमिका और हत्या के चश्मदीद गवाह कैब चालक की हत्या की, उससे उसकी दरिंदगी का पता चलता है। आइए चार वर्ष पूर्व की कड़ियों को जोड़कर आपको आदि से अंत तक की कहानी बताते हैं। रेवाड़ी जिले की dharuhera थाना पुलिस को सात सितंबर दो हज़ार उन्नीस की सुबह नंदरामपुर बास रोड पर एक युवती की डेड बॉडी मिली थी। पुलिस की जांच आगे बढ़ी तो कई चीजें स्पष्ट होती चली गई। युवती को चार गोलियां मारी गई थी। पोस्टमार्टम रिपोर्ट में भी यह बात साबित हो गई। जांच आगे बढ़ने पर युवती की पहचान राजस्थान के हनुमानगढ़ जिले के गांव सांगरिया मंडी निवासी दीप्ति गोयल के रूप में हुई। हत्या से पूर्व दीप्ति महीनों से अपने परिवार के साथ दिल्ली की रोहिणी में रह रही थी। छह दिसंबर दो हज़ार उन्नीस की दोपहर युवती अपने घर से बाजार जाने की कहकर निकली थी, लेकिन उसके बाद वापस नहीं लौटी। युवती के पिता की शिकायत के बाद पुलिस ने इस मामले की जांच शुरू की थी। जांच के बाद पुलिस के सामने यह बात आई कि वह दिल्ली के विश्वास पार्क निवासी हेमंत के साथ गई थी। पुलिस को हेमंत और दीप्ति के बीच प्रेम प्रसंग की जानकारी भी मिली। पुलिस ने अब hemantlamba की तलाश तेज की और उसे गुजरात के सूरत पहुंचकर दबोच लिया। हेमंत सूरत पहुंचने से पहले हत्या के चश्मदीद गवाह कैब चालक दिल्ली के डाबड़ी निवासी देवेंद्र की भी रास्ते में हत्या कर चुका था। dharuhera पुलिस ने हेमंत को तब गिरफ्तार किया जब वह सूरत में कैब बेचने का प्रयास कर रहा था। अपनी प्रेमिका को रास्ते से हटाने के लिए दरिंदा बना हेमंत कैब चालक देवेंद्र के शव को सर्विस लेन पर फेंक कर आगे बढ़ा था, लेकिन पुलिस जांच के सामने उसकी पूरी साजिश बेनकाब हो गई। पुलिस ने hemantlamba से चार गोली, तीन कारतूस और देवेंद्र की कैब भी बरामद कर ली थी। hemantlamba लंबी फेंकने वाला था। उसने खुद को फेसबुक पर किसी नेशनल बॉडी बिल्डिंग एवं स्पोर्ट्स फेडरेशन के साथ जोड़ा हुआ था और इस फेडरेशन के राष्ट्रीय महासचिव के रूप में भी अपनी पहचान बनाई हुई थी। पुलिस का शिकंजा कसते ही हेमंत टूट गया और उसने पुलिस के सामने यह बयान दिया कि दीप्ति के साथ उसकी अनबन रहने लगी थी, जिस कारण उसने उसकी हत्या कर दी। इस मामले में पुलिस ने अदालत में जो चार्जशीट दाखिल की थी उसमें हर बिंदु को स्पष्ट रूप से जस्टिफाई किया गया था। 16 सितंबर 2020 को आरोप तय करने के बाद पुलिस को विश्वास था कि वह हत्यारोपी को हत्यारा साबित करने में कामयाब रहेगी और यही हुआ। पुलिस की ओर से इस मामले में कुल 26 गवाहों के बयान दर्ज करवाए गए। हेमंत से बरामद हुई पिस्तौल और युवती के शरीर में मिली गोली की फोरेंसिक जांच रिपोर्ट भी अदालत में ठोस साक्ष्य साबित हुई। अदालत में यह बात भी साबित हुई कि युवती के मोबाइल से ही कैब की बुकिंग की गई थी। एक नया मामला भी पूछताछ के दौरान सामने आया कि एक अन्य लड़की को भी हेमंत ने परेशान किया था। उस लड़की की गवाही की भी अदालत में अहम भूमिका रही। इसी के साथ चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।